जिन जिवों को नाम मिला, रास्ता मिला, सब जिवों 100% परमातमा पाने का अधिकारी होते हैं, 100% एक भी जिवों ऐसा नहीं होता जो परमातमा पाने का अधिकारी ना हो जिनको मिला, जिनों ने बजन शुरू किया उसी समय से, उनका काम शुरू हो गया जिनों ने उस नाम को परिपकव कर लिया, जब में चले गए, जब से सुमरण में चले गए जब हर समय हो सकता है, चोवीस गंटे जब हो सकता है, सोते हुए भी जब हो सकता है, उठोगे तब भी जब होता हुआ मिलेगा, लेकिन सुमरण चोवीस गंटे उन स्तीती परग्य महापुर्शों का तो होता है, हो सकता है, करोण अरबों में कोई एक है, लेकिन साधारण साधकों को सुमरण चोवीस गंटे होना आसान है, क्योंकि सुमरण का पता होना चाहिए, कि मैं सुमरण कर रहा है, सुमरण चल रहा है, सांसों के साथ करो कोई बात नहीं करना चाहिए, मन के साथ करो करना चाहिए, हर्दे के साथ करो करना चाहिए, लेकिन पता होना चाहिए, कि सुमरण चल रहा है, इतना जागरत इतना होस तो आदमी को चाहिए कि उसे पता हो कि सुम्रण चल रहा है शांसे चल रही हैं प्राकर्तिक हैं बहुत ची ऐसी चीजें शरीर में किरियाई हो रही हैं जो आप चाहो ना चाहो तो भी होती रहेंगी लेकिन सुम्रण होस में ही होगा हम सांसों के साथ कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि सुम्रण चल रहा है और सुम्रण हो रहा है पता होना चाहिए समझो जब आपका ये पता चूटा कि सुम्रण हो रहा है सुम्रण चूट गया और आप अटक गई आप बैठे बैठे विचारों में खो जाते हो बैठे बैठे ख्यालों में सपनों में खो जाते हो कई बार बड़ी मज़ेदार बात होती है एक महिला आई मेरे पास उन्होंने आ करके दंडवत प्रणाम किया कई वर्सों से आ रहे हैं उन्हों हमारे पास करीब साथ वर्सों से साथ आठ वर्सों से दंडवत प्रणाम किया उन्होंने कहा जी अनुभव हो गया मैंने देखा कि चलो अनुभव हो गया अच्छी बात है देख तो लेना चाहिए मैंने देखा उपर से नीचे तक मुझे थोड़े हशी आई है और मैंने पूछा कि परमात्मा को याद किये कितने दिन हो गए उन्होंने कहा अब तो जी समय ही नहीं कई महीने हो गए नाम लिए मैंने देखा मैं ये सपने देखना अब तक तुमने छोड़ा नहीं है उन्होंने कहा कि मुझे सपने में बड़ी चमकदार सा एकदम सा परकास दिखाई दिया मैंने कहा फिर हो गई सिद्ध कि जी माफ कर दो मैंने कहा बेवकूफ बाहर बैठे हैं लोग उनको बनाना वो आपके बड़े खुस हो करके सुनेंगे कई तो ऐसे भी बेवकूफ हैं जो तुमें ही गुरू मान लेंगे ऐसे भी लोग हैं कि इसको अनुभव हो गया इसी से पूछ लेते हैं गुरू जी के पास तो समय नहीं है ऐसे भी बहुत लोग हैं और तुमें यही वरोसा करने लगेंगे कि इसे तो कुछ पता होगा लेकिन नादान लोग जिन छोटी छोटी चीजों को अनुभव मानते हैं कि सौपन में कोई पाहड दिख गया उसके उपर चड़ रहे हैं कि मेरी तो चड़ाई शुरू हो गई दूसरा पुडोसी कर ये बात सुन जाए तो बस कहना ही क्या वो आ करके मेरे साथ लड़ने लगता उसकी चड़ाई शुरू करवादी में पीछे रह गया मैं समझाता हूँ भई ऐसे चड़ाई नहीं होती कि नहीं जी वो बता रहे थे पाड़ पर चड़ रहा हूं तो इस प्रकार की जब ये शोपन में चीजें दिखती हैं कोई शोपन में अपना रस्षा बांदे हुए है कि आपने बोला था कि डोर पकड़ के चड़ जाओ कि मुझे रस्षा दिखाई दिया और चड़ गया मैं ये जो अपने मन माने ढंग है कि मैंने वैतरनी का वर्ण किया बड़े खतरनाक जीव थे अग्जी मैं तो गोशाला में जाता हूं गाएं आई मैंने पूछ पकड़ी वैतरनी पार हो गई कि जो ये कल पनाएं मानों के दिमाग के अंदर जो चलती है ना जो ये मानों का दिमाग गुरू के साथ भी खेलने का परियतन करता है कि मेरे से मोहर लगाने का परियतन करता है कि आप बोल दो कि हाँ है तो बाहर जो बैठे उनको तो मैं अपने आप देख लूँआ तो जो ये विचार धारा है ना ये भगती नहीं है ये विचार धारा मुक्ष के राष्टे तक भी नहीं जाती ये विचार धारा आपको जीवन मुक्त नहीं करेगी ये जो सौपन दिखते हैं ना ये वो नहीं रास्ता जहां में ले जाना चाहता है मैं सौपन और सुशुक्ति की दुनिया से अलग ले करके जाना चाहता हैं लेकिन आप वहां ना जा करके दूर भागना चाहते हैं मुझे तो कई बार समझ नहीं आती हम क्यों ये साबित करना चाहते हैं कि सामने वाले को ये पता हो कि हम हमें परमातमा मिल गया मैं तो चिपता हुआ गूमता रहता हूं किसी को पता ना चल जाए कि इसके पास कुछ है ये कुछ अलग है मैं कोशिश करता हूं कि जो साद आरण लोग है उनसे भी थोड़ा सा परियास करें हम कि उनसे भी नीचे बनके रहे बिल्कुल साद आरण सा विवार करें और ऐसे रहे कुछ ऐसा नए पहने जिस से ये लगे कि इसके पास कुछ हो सकता है कहीं कुछ पता ना हो इसको नहीं एहसास नहीं होता तो जब आप इस परकारशे सोचेंगे साद आरण जितना आपका हर्दय कोमल होगा जितना सच आप बोल पाएं जितना सच के उपर चल पाएं जितना सच और समर पाएं और जी पाएं पहले आप आप कैसे भी हों इसे related हों पिस्ट Indy मियां हों cool सद्विकार करना कोई भी कमी कोई भी कमजोरी कोई भी अरएं आसी नहीं को जिसको चोड़ा नहीं जा सकता सभी कार कर के आगे नहीं बढ आ जाएं सकता सट्य के अंदर समर्भूति थे वो बहुत मुजबूत है वो ताकत आपको आतम इश्वास अलग ही पैदा करेगी जब आपको प्राप्ती होगी आपको बताना नहीं पड़ेगा मुझे कि मुझे प्राप्त हो गया मुझे पता चल जाएगा कि हाँ उस जीव के उपर किरपा हो गई पता चल जाएगा अगर मुझे ना भी पता चलेगा तो वो उपर बैठा है वो मुझे उठा करके बता देगा कि उठ लो उसको हो गया उसका काम इतना जुडाव है मेरा मेरे गरू के साथ और उसके आदेश के बिना हम कोई कारिये नहीं करते हैं हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है झाल झाल